आपसी रंजिश के चलते की थी बदमाशों ने पीडित के घर पे फाइरिंग जिसमें शापुरा पुलिस को मिली है बड़ी सफलता दो आरोपी को किया है गिरफतार अन्य आरोपी की तलाश है जारी शापुरा बिदारा मोड पर विगित दिनों आपसी रंजिश के चलते जान से मारने की नियत से फाइरिंग करने के मामले में शापुरा पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है पुलिस ने इस मामले में दो जनों को गिरफतार किया है गिरफतार आरोपी अशोग कुमार रामजी लाल गुर्जर के मकान पर दिन दहाडे फाइरिंग की घटना को अंजाम दिया था। इसके बाद बदमाश मौके से फरार हो गए थे। जिसमें पुलिस ने दो आरोपियों को गिरफतार कर लिया है तथा बाकी आरोपियों की तलाश जारी है। 307 में और राम सेक्ट में प्रणदर्ज किया गया और इसमें नुसंदान के बश्रात दो लोगों को अभी गिरफतार किया है। जो गिरफतार लोग हैं दो उसमें एक असो क्यादव ये चकमनोहरपुर थानाचंदवाजी का निवासी है। और जो दूसरा है वह है पवन कि अपया है।